सबा मीडिया सेल के विवादि ट्वीट पर केस दर्ज हो गया है पुलिस ट्रांसवर में जाती को लेकर सवाल उठाय गए थे समाजवादी पार्टी की मीडिया सेल की तरफ से किये गए एक ट्वीट के बाद पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है इसमें जाती विवस्था के आधार पर ठाकरों को पुलिस थाने में नियुक्ती देने का आरोप लगाया गया था ट्वीट में लिखा गया था कि सबका साथ लेकिन एक जाती पर विश्वास सिर्फ एक जाती का विकास समाजवादी पार्टी मीडिया सेल की तरफ से किये गए एक ट्वीट पर गाजवाद के थाना साहिवाबाद में मुकदमा दर्स किया गया है दरसल इस ट्वीट में पुलिस ट्रांसवर में जाती को लेकर सवाल उठाया गया था यह समाजवादी ट्यूटर हेंडल है समाजवादी ट्यूटर सैल के नाम से जिनोंने हमारे मानने मुक्खे मंत्री जी के ओ छवी को दोमिल करनी कोशिस किया जिसमें जातिवाद को बढ़काने का काम किया है अभी छे थाना परवारी सायवबद और गाजवद में ट्रांसफर हुए है जिसमें उन्नोंने बोला की ठाकुरों को मलाई दिया जबकि उसमें तीन जाट है, एक यादव है, एक कुर्मी है और दो ठाकुर है सपागी मीडिया सेल की तरफ से टूइट किया गया था कि गाजयाबाद में छे कोतवाली प्रभारियों के तबादले हुए हैं इंद्रापुरम, साहेबाबाद, नंदग्राम, लिंक रोड, महिला थाना सहित, मधुबन, बापु धाम के कोतवाल बतले गए सबका साथ, लेगिन एक जाती परविश्वास, सिर्फ एक जाती का विकास, वोट के वक्त सब हिंदू, मलाई वाटते वक्त सिर्फ योगी जी के सवजाती अठाकोट इसके साथ ही एक लिस्ट भी लगी हुई है, इसमें लिखा है कि निरिक्षक योगेंद्र सिंग को वाचक पुलिस आयुक्त से प्रभारी निरिक्षक थाना इंद्रापुरम में निरिक्षक मुरेंद्र सिंग को प्रभारी चुनाव सैल को प्रभारी निरिक्षक थाना साहिवाबाद, निरिक्षक सचिन मलिक को प्रभारी निरिक्षक थाना साहिवाबाद से प्रभारी निरिक्षक थाना नंद गराम, निरिक्षक सत्यवीर सिंग स्वार्ट टीम को प् अच्छा काम कर रहे हैं मुक्के मानने मुक्के मंतर जी जो कि वो जातिवाद धरम से बिल्कुल हटके सबको एक समान लेके चल रहे हैं। कहा गया है कि जनपत काजियावाद में प्रिशाशनिक विवस्था के तहट कुछ पलिस अधिकारियों की इस्थानांतरन किये गए थे।